परिचय। जरा किताबों की इस शेल्फ को देखिए। इस बुक शेल्फ में छह हिस्से हैं। राम की मां ने उससे कहा है कि वह शेल्फ में मौजूद तीस किताबों को हर हिस्से में इस तरह लगाए कि उनमें बराबर बराबर किताबें हों। तो राम ये काम कैसे करेगा? अगर राम भाग करना जानता होगा तो वह आसानी से ये काम कर लेगा। उसके पास तीस किताबें और छह हिस्से हैं, तो हर हिस्से में पांच किताबें आ जाएंगी। है ना आसान? क्या आप जानना चाहते हैं कि ये कैसे किया जाता है? तो आइए मिलकर पता लगाते हैं। आओ सीखें। घटाकर संख्याओं को भाग करना। लंबी भाग विधि के जरिए संख्याओं को भाग करना। लघु भाग विधि के जरिए संख्याओं को भाग करना। अपने भाग की जांच करना। संख्याओं के समूह बनाकर भाग करना। गुणा और भाग को आपस में जोड़ना। सामान बंटवारा। यहां छह सेब और तीन कैटरपिलर हैं। अगर सेबों को बराबर बराबर बांटा जाए तो हर कैटरपिलर को दो सेब मिलेंगे। यदि तीन कैटरपिलर में छह सेब बांटे जाएं तो हर एक को दो दो सेब मिलेंगे। अगर छह सेब हों और दो कैटरपिलर हों तो हर कैटरपिलर को तीन सेब मिलेंगे। यदि छह सेबों को दो से भाग दिया जाए तो हर एक को तीन सेब मिलेंगे। घटाने के जरिए भाग करना। अब हम घटाने के जरिए भाग देना सीखेंगे। आइए 16 को 4 से भाग देते हैं। 16 में से 4 घटाइए, हमें मिले 12। अब 12 में से 4 घटाइए, हमें मिले 8। 8 में से 4 घटाइए, हमें मिले 4। इसी तरह 4 में से 4 घटाइए तो हमें मिली 0। तब तक घटाते जाइए जब तक कि हमें 0 नहीं मिल जाती। आइए देखते हैं हमने कितने चार घटाए हैं। एक, दो, तीन, चार, यानी चार चार घटाए गए हैं। इसका मतलब हुआ कि अगर 16 को 4 से भाग दें तो 4 ही आएगा। लंबा भाग।
अब हम लंबी भाग विधि से अड़सठ को दो से भाग देंगे। इसके लिए हम स्क्रीन पर दिए गए ढंग से अड़सठ को दो से भाग देना लिखेंगे। अड़सठ की संख्या में पहले बाईं ओर वाली पहली संख्या को देखें। हम बाईं ओर से भाग करना शुरू करेंगे। पहले हम छह को दो से भाग करेंगे। छह को दो से भाग करने पर तीन आता है, तो हम इस तीन को छह के ऊपर रख देंगे। तीन और दो को गुणा करिए और इसके उत्तर को छह के नीचे रख दीजिए। अब हम घटाएंगे। छह में से छह घटाने पर मिलता है शून्य। अब हम दूसरी संख्या की तरफ आते हैं। हम आठ को दो से भाग देंगे। आठ को दो से भाग देने पर मिलता है चार, तो हम इस चार को आठ के ऊपर रख देंगे। चार और दो की गुणा करिए और उत्तर को आठ के नीचे लिखिए। अब आठ को आठ में से घटाइए, जवाब मिलेगा जीरो, यानी नीचे हमें मिली जीरो और जवाब है चौंतीस। तो यहां अड़सठ लाभांश यानी बांटी जाने वाली संख्या है और दो भाजक यानी बांटने वाली संख्या है। चौंतीस भागफल है और शेषफल है जीरो। शेषफल के साथ लंबा भाग। आइए भाग से जुड़े एक और सवाल को हल करते हैं। पच्चीस को तीन से भाग करिए। पच्चीस में बाईं ओर से पहली संख्या है दो। क्या हम दो को तीन से भाग कर सकते हैं? नहीं, तीन को दो द्वारा भाग नहीं दिया जा सकता, इसलिए हम पच्चीस से दोनों संख्याओं को लेंगे। अब पच्चीस को तीन से भाग कीजिए। हम जानते हैं कि अगर तीन को आठ से गुणा किया जाए तो संख्या मिलेगी चौबीस, और अगर तीन को नौ से गुणा करें तो परिणाम होगा सत्ताईस। सत्ताईस पच्चीस से ज्यादा है, तो हम तीन को आठ से गुणा करके चौबीस संख्या को लेंगे। तो आठ को पच्चीस के ऊपर रखिए और उत्तर को पच्चीस के नीचे रखिए। अब घटाइए।
25 में से 24 घटाने पर मिलता है एक। हमें मालूम है तीन 25 को भाग नहीं दे सकता क्योंकि एक शेष फल के रूप में बचता है। यहां 25 लाभांश है और तीन भाजक है। आठ भागफल है और शेषफल एक है। दो अंक वाली संख्या से लंबा भाग। आइए अब 948 को दो अंक वाली एक संख्या 21 से भाग करते हैं। 948 लाभांश और 21 भाजक है। 9 को 21 से भाग नहीं दिया जा सकता, इसलिए लाभांश में बाएं से पहली दो संख्याओं पर नजर डालिए। चौरानवे को 21 से भाग दीजिए। 21 को 4 से गुणा करें तो चौरासी आता है। अब 4 को चौरानवे के ऊपर लिखें और चौरासी को चौरानवे के नीचे लिखें। चौरासी को चौरानवे में से घटाएं और अपना उत्तर चौरासी के नीचे लिखें। अब लाभांश की अगली संख्या की ओर जाएं। अगली संख्या है आठ। इस संख्या को नीचे ले आएं। अब ये संख्या हो गई 108। अब नई संख्या 108 को 21 से भाग करें। 21 और 5 की गुणा करें तो संख्या आती है 105। 5 को ऊपर रखें और उत्तर को 108 के नीचे रखें। 105 को 108 में से घटाएं। उत्तर है तीन। 21 से 3 को भाग नहीं दिया जा सकता, इसलिए 3 है शेषफल और 45 है भागफल। लघु भाग विधि। अब हम लघु भाग विधि से 748 को 3 से भाग देंगे। लाभांश में पहली संख्या को भाग दीजिए। 3 को 2 से गुणा करने पर मिलता है 6। 7 में से 6 घटाएं तो मिलता है 1। 1 को 14 बनाने के लिए 2 ऊपर लिखें और 4 उसके निकट लिखें। फिर 3 से 14 को भाग दें। 3 गुणा 4 होता है 12। 14 में से 12 को घटाएं तो मिलता है 2। 4 को ऊपर लिखें और 2 को 8 से पहले लिखें तो ये बन जाएगा 28।
अब तीन से 28 को भाग करें। तीन गुणा नौ होता है 27। 28 में से 27 घटाएं तो बचा एक। शेषफल के रूप में एक आपका उत्तर है। अपने भाग की जांच करें। हमारे जवाब जानने का कोई ना कोई तरीका तो होगा। आइए अब इस पर एक नजर डालते हैं। आपको याद होगा, अगर 15 को 3 से भाग दें तो उत्तर होगा 5। क्या ये उत्तर सही है? आइए जानते हैं। यहां भाग देने वाली संख्या यानी भाजक 3 है, भागफल 5 है और शेषफल 0 है। इस उत्तर की जांच करने के लिए हमें भाग देने वाली संख्या और भागफल की गुणा करके उसमें शेषफल को जोड़ना होगा। अगर हमारा उत्तर लाभांश जितना ही आता है तो फिर हमारा उत्तर सही है। यहां उत्तर है 15 और ये लाभांश के बराबर है। इसका मतलब है कि हमारा जवाब सही है। समूह में भाग। मेरे पास 36 मार्बल टाइलें हैं। मैं एक बॉक्स में 4 मार्बल टाइलों को रख सकता हूं। तो मुझे कितने बक्सों की जरूरत पड़ेगी? पहले बॉक्स में मैंने 4 टाइलें रखीं। अब मेरे पास 32 मार्बल टाइलें बची हैं। दूसरे बॉक्स में मैं 4 टाइलें और रखता हूं। अब 28 मार्बल टाइलें बची हैं। तीसरे बक्से में मैंने 4 और मार्बल टाइलें रखी हैं। अब मेरे पास 24 मार्बल टाइलें बची हैं। इस तरह अब हम हर बक्से में 4 मार्बल टाइलें रखते जाएंगे। तो आखिर में नवें बक्से में हम अंतिम 4 मार्बल टाइलों को रखेंगे, यानी 36 मार्बल टाइलों से 9 बक्से भर गए हैं। 36 मार्बल टाइलों को 4-4 के बराबर समूहों में रखने के लिए 9 बक्से चाहिए। भाग और गुणा के बीच संबंध। मित्रों, अगर हम 18 को 2 से भाग दें तो जवाब होगा 9, और अगर हम इस 2 और 9 की गुणा कर दें तो हमें जवाब मिलेगा 18। यानी 2 और 9 की गुणा करने का परिणाम है 18। 16 को यदि 2 से भाग दें तो मिलता है 8, और यदि 2 को 8 से गुणा करें तो मिलता है 16। इसी तरह 25 को यदि 5 से भाग दें तो जवाब होता है 5, और 5 को 5 से गुणा करें तो जवाब होता है 25। हमने क्या चर्चा की?
संख्याओं को निम्न विधियों के जरिए भाग देना। घटाने वाली विधि, लंबे भाग वाली विधि, छोटे भाग वाली विधि।